राधे राधे दोस्तों, मैं आचार्य पंडित गंगाधर शास्त्री यूट्यूब चैनल ज्योतिष गंगा में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं पूजा के विषय में, पूजा प्रकरण। दोस्तों, पूजा तो हम सभी करते हैं, लेकिन उसकी कुछ विशिष्ट बातें हैं जिसे हम नहीं जानते। उसे जानना बहुत आवश्यक होता है और उसे जानकर करने से उसका पूर्ण फल पूजा का मिलता है। तो कुछ मैं आज आपको विशिष्ट बातें पूजा प्रकरण के लिए बताऊंगा कि आपको पूजा स्थान में किस देवता की कितनी मूर्ति रखनी है, पूजा आप किसकी करें। तो इसी में मैं बहुत कुछ बताऊंगा इसमें, इस सीरीज में। फूल कैसे तोड़ें, कौन-कौन फूल किस देवता को चढ़ता है, कौन सा फूल नहीं चढ़ता है, तुलसी दल कैसे तोड़ना है, कैसे चढ़ाना है, इन सभी बातों को मैं बताऊंगा, लेकिन और इसका वीडियो बनाऊंगा। आज मैं इसमें आपको विशेष बात बताऊंगा यही कि पूजा स्थान में आप किस देवता की कितनी मूर्ति रखें और किसकी पूजा करें, किन की पूजा करनी, करनी है। तो इन सभी बातों को जानना बहुत आवश्यक है और इसे आप जानें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब अवश्य करें, अपने मित्रों को शेयर करें और बेल आइकॉन को अवश्य टच करें, जिससे मैं जो भी नया वीडियो इसमें डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम मिल जाए। तो दोस्तों, जानते हैं हम कि पूजा किन किन देवताओं की करनी चाहिए। बहुत ऐसे, बहुत ऐसे भक्तजन हैं जो पूजा करते हैं और किसी एक ही देवता की पूजा करते हैं, सभी देवताओं की पूजा नहीं करते। तो इसमें एक विशेष बात मैं बताऊंगा आप कि करें आप। सबसे पहले जानिए कि पंच देवता कौन है। आप सुने होंगे, जानते होंगे पंचदेवता की पूजा होती है। तो पंचदेवता कौन कौन से होते हैं उसके विषय में सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे रहा हूं कि आदित्यं गणनाथं च देवीं रुद्रं च केशवं पंचदेवत्यमित्युक्तं सर्वकर्मसु पूजयेत। यह मत्स्य पुराण में कहा गया है। मत्स्य पुराण में इसका उल्लेख है। कहता है कि आदित्यं गणनाथं च, सूर्य, गणनाथ मतलब गणेश, देवी अर्थात दुर्गा, रुद्रं अर्थात शिव, च केशवम, केशव अर्थात भगवान विष्णु। ये पांच देवता को ही पंच देवता कहा जाता है और यही पंच देवताओं की पूजा कहता है सर्वकर्मसु पूजयेत, सभी कार्यों में पूजा, इनकी पंचदेवता की पूजा सभी शुभ कार्यों में, सभी धार्मिक कार्यों में करनी चाहिए। उसके बाद फिर कहता है कि एका मूर्तिर्न संपूज्या गृहिणा स्वेष्टमिच्छता, अनेक मूर्ति संपन्न सर्वान कामान वाप्नुयात। देखिए दोस्तों, आप इष्ट भले किसी एक देवता को ही माने, इष्ट देव किसी एक को माने, लेकिन पूजा आप सभी देवताओं की करें। किसी एक देवता को इष्ट मानकर सिर्फ उन्हीं की पूजा आपको नहीं करनी चाहिए। इसमें कहता है कि कल्याण चाहने वाले गृहस्थ एक मूर्ति की ही पूजा न करे, किंतु अनेक मूर्ति की पूजा उन्हें करनी चाहिए। इससे उसकी कामना पूरी होती है, मनोकामना पूरी होती है। तो इष्ट आप एक ही देवता को माने, लेकिन पूजा सभी देवताओं की करें। थोड़े थोड़े सब कोई अगर कृपा करेंगे तो आप पर अधिक कृपा बरसेगी। इसलिए इष्ट देवता एक, लेकिन पूजन अनेक। पूजन सभी देवताओं की आप करें। अब आपको बताएंगे कि पूजन स्थान में किस देवता की कितनी मूर्ति रखनी चाहिए, संख्या कितनी हो उनकी, मूर्ति की संख्या क्या हो। कोई कोई एक ही देवता का पांच मूर्ति लगाकर रखे हुए हैं, ऐसा भी देखा गया है। तो उस तरह नहीं, किस देवता की कितनी मूर्ति होनी चाहिए उसे मैं आपको बताता हूं, उसे जानिए। यह जो है गृहे लिंग द्वयं नार्च्यम गणेश त्रितयं तथा शंखद्वयं तथा सूर्यो नार्च्यो शक्तित्रयं तथा द्वयचक्रे द्वारिकायास्तु सालग्राम शिलाद्वयं तेषां तु पूजनेनैव उद्वेग उद्वेगं प्राप्नुयाद गृही। आचार्येंदु में कहा है, आचार्य प्रकाश में कहा है। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि घर में दो शिवलिंग, तीन गणेश की मूर्ति, दो शंख, दो सूर्य की मूर्ति, तीन दुर्गा की मूर्ति, दो गोमती चक्र और दो सालग्राम शिला की पूजा करने से गृहस्थ मनुष्य को अशांति होती है।
तो दो सालग्राम की शिला, दो गोमती चक्र, दो ठो दो ही गोमती चक्र नहीं रखना चाहिए। आप अनेक गोमती चक्र रखें। दो गोमती चक्र का अर्थात हुआ जोड़ा। जोड़ा गोमती चक्र नहीं रखना है, बिजोड़ा रखना है। पाँच रखिए, सात रखिए, ग्यारह रखिए, इक्कीस रखिए, इतना रखिए, सिर्फ दो नहीं रखिए। गृहे लिंग द्वयं नार्च्यम, शिवलिंग दो नहीं रखें, शिवलिंग घर में एक ही रखें, एक ही शिवलिंग की पूजा करें। और शिवलिंग का प्रमाण क्या है कि शिवलिंग जो है वह उसका प्रमाण है कि इस अंगूठे से छोटा, अंगूठे से छोटा और इससे बड़ा, अंगूठे से छोटा और इसकी नाप से बड़ा शिवलिंग घर में नहीं रखना चाहिए। अंगूठे से छोटा भी नहीं रखें और इतनी लंबाई से बड़ा भी नहीं रखें। घर में अगर रख रहे हो, मंदिर स्थापना कोई का कोई प्रमाण नहीं है, मंदिर स्थापना में जितना बड़ा शिवलिंग हो कोई बात नहीं है, लेकिन घर के लिए मैंने आपको बताया कि शिव जी की लंबाई इतनी ही हो। तो उसमें क्या कहता है, गृहे लिंग द्वयं नार्च्यम, घर में दो शिवलिंग नहीं रखनी है। गणेश त्रितयंग तथा गणेश की तीन मूर्ति नहीं रखनी चाहिए, एक रखिए, दो रखिए। शंखद्वयं तथा सूर्यो, दो शंख नहीं रखना चाहिए घर में, दो सूर्य की मूर्ति नहीं रखना चाहिए। शक्ति त्रयंग तथा दुर्गा की तीन मूर्ति नहीं रखनी चाहिए। द्वयचक्रे द्वारिकायास्तु, गोमती चक्र दो न रखें, तीन पाँच सात ग्यारह इक्कीस इक्यावन इतना रखें। सालग्राम शिला द्वयम, सालग्राम का जो शिला होता है वो भी दो नहीं रखना चाहिए, दो सालग्राम की पूजा नहीं करनी चाहिए। सालग्राम के विषय में मैं कुछ आपको विशेष बताऊंगा। तो, तो उससे क्या होता है, इस तरह रखने से घर में गृहस्थ मनुष्य को अशांति होती है। इसलिए शिवलिंग रखें तो एक शिवलिंग की जो मैंने लंबाई बताई उतना ही रखना है। गणेश तीन नहीं रखें, गणेश दो रख सकते हैं, एक रख सकते हैं। दो शंख नहीं रखें, एक ही शंख रखें। सूर्य की मूर्ति एक ही रखें और दुर्गा की मूर्ति एक ही रखें।
गोमती चक्र जो है उसको आप पाँच सात ग्यारह इक्यावन इक्कीस रख सकते हैं। सालग्राम शिलाद्वयम, जोड़ा सालग्राम नहीं रखें, ये रखने से आपके घर में बराबर अशांति होती रहेगी। अब सालग्राम के विषय में कुछ विशेष निर्णय है, उसे मैं आपको बताता हूं कि कहता है कि जोड़ा सालग्राम शिला की पूजा नहीं होती है, जोड़ा सालग्राम शिला की पूजा नहीं करनी चाहिए। अब यहाँ जोड़ा बिजोड़ा का करना चाहिए, बिजोड़ा हो उसकी पूजा हो, सालग्राम शिला बिजोड़ा रखें, जोड़ा नहीं रखें, जोड़ा का पूजा नहीं करनी चाहिए। अब कहता है विशेष में क्या, इसका विशेष क्या है कि अगर आप जोड़ा आपको रखना हो, जोड़ा नहीं रखना है, लेकिन जोड़ा में दो नहीं रखें, जोड़ा में दो न रखें। बिजोड़ा की पूजा होती है तो बिजोड़ा में आप तीन नहीं रखें, पांच नहीं रखें, सात नहीं रखें। सालग्राम शिला कहता है जोड़ा का पूजा नहीं करें, बिजोड़ा का पूजा करें, लेकिन जोड़ा में क्या है, जोड़ा दो नहीं पूजा करें, चार छः आठ दस बारह चौदह इतना आप रख सकते हैं, जोड़ा पूजा कर सकते हैं, दो का नहीं। और बिजोड़ा का पूजा करना है तो बिजोड़ा का पूजा आपको करना है तो बिजोड़ा में आप एक सालग्राम का शिला रखें, एक का पूजा कर सकते हैं बिजोड़ा में, लेकिन तीन पाँच सात ग्यारह इतनी इतनी संख्या का बिजोड़ा सालग्राम न रखें। तो दोस्तों दो सालग्राम का शिला नहीं रखना है। हाँ, आपको जोड़ा पूजा करना हो चार छः आठ दस बारह रखें और बिजोड़ा रखें, बिजोड़ा सालग्राम का पूजा करना है तो उसके लिए एक ही रखें, पाँच सात तीन पाँच सात ऐसा ना रखें। तो इसे इसमें ये ध्यान देने योग्य बात है। तो आगे मैं और आप इस इसमें बहुत कुछ आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आज इतना ही, और आप पूरी वीडियो अवश्य देखें। अच्छा, दूसरी बात, एक बात और मैं आपको बता देता हूं कि सालग्राम शिलायास्तु प्रतिष्ठा नैव विद्यते। सालग्राम शिला की प्रतिष्ठा नहीं करनी पड़ती है। सालग्राम शिला की प्रतिष्ठा नहीं करें, सिर्फ ले आए और पूजा शुरू कर दें। उसके बाद कहता है कि बाण लिंग जो है, बाण लिंगानि राजेंद्र ख्यातानि भुवनत्रये न प्रतिष्ठा न संस्कारस्तेषां नावाहनं तथा। बाणलिंग एक सालग्राम शिला का और बाणलिंग का प्रतिष्ठा करने की आवश्यकता नहीं है, उसे लाकर आप पूजा शुरू कर दे सकते हैं।
और दोस्तों, आगे मैं और बहुत कुछ इसमें आपको बताऊंगा, तो आप पूरी वीडियो देखें और लाभ उठाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सब बातों में ध्यान देकर, इसको जानकर और लाभ उठाएंगे। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। राधे राधे दोस्तों।